Hi friends, welcome to it's my magic. आज मैं बना रही हूँ भरमा lal mirch ka achar, जिसकी recipe बहुत ही आसान है। सॉरी फ्रेंड्स, मेरा गला बैठा हुआ है, आवाज़ बहुत ख़राब हो गई है। तो लेना है आपको एक कढ़ाई, उसमें डालना है सारे मसाले, जिसमें है कलौंजी, मेथी दाना, अजवाइन, सौंफ, राई, काली मिर्च, ज़ीरा। सारी चीज़ों को आप एक मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे धीमी आंच पर। उसके बाद हम डाल देंगे लगभग इसमें एक कटोरी पीली वाली अचार की राई। उसे भी ड्राई रोस्ट करने के बाद ठंडा कर लेंगे सारे मसालों को और एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे। साथ में ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच नमक और दरदरा पाउडर बनाने के बाद एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर एक कढ़ाई में दो कप सरसों का तेल धुआं निकलने तक गर्म करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। पिसे हुए मसाले में ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, अमचूर पाउडर और फिर गुनगुने तेल में डालेंगे हींग और तीन बड़े चम्मच तेल डालकर मसाले को मिक्स कर लेंगे। तो अचार मसाला हमारा रेडी हो जाएगा। एक तरफ मैंने सारी लाल मिर्च को धो के अच्छे से सुखा लिया है, एक घंटे के लिए धूप में रख दें, फिर उनका डंठल निकाल कर इस तरह से काट लें और काटने के बाद उसमें भर दे दबा दबा कर अचार का ये मसाला, दबाते हुए इसे पैक कर दें। फिर हम गुनगुने तेल में सारी मिर्चों को डुबो डुबो कर एक बरनी में डाल देंगे। सारी मिर्चें बरनी में डाल दें और बची हुई राई भी डाल दें। फिर से हम एक कप सरसों का तेल गर्म करेंगे। ठंडा होने के बाद उसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और उस तेल को हम अचार में डाल देंगे और बरनी को तीन दिन के लिए धूप में रखेंगे, जिससे सारी मिर्चें जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगी। और अगर आपको अचार को लंबे समय तक स्टोर करना है तो इसमें आप सरसों का तेल को गर्म करके ठंडा होने के बाद पूरी बरनी में डाल दें। ऐसा करने से मिर्ची खराब नहीं होगी और अचार को आप लंबे समय तक स्टोर कर पाएंगे। Thanks for watching, bye.